Hey guys, good morning. Devbhoomi Education Uttarakhand में आप सभी का स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं एक खूबसूरत मोटिवेशनल कोट के साथ। आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, आप अपनी आदतें बदल सकते हैं और निश्चित रूप से आपकी आदतें आपका भविष्य बदल देंगे। तो ये खूबसूरत मोटिवेशनल कोट है हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam ji का। और सबसे पहले उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस की आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आज ही के दिन 9 नवंबर दो हज़ार, दो हज़ार को उत्तराखंड राज्य का निर्माण हुआ था। ये उत्तर प्रदेश से अलग कर नए राज्य के रूप में उत्तराखंड बना था और प्रत्येक वर्ष 9 नवंबर को उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आप देख सकते हैं उत्तराखंड के यहाँ पे 23वीं वर्षगांठ है और उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस की 23वीं वर्षगांठ पर सभी को एक बार फिर से शुभकामनाएं। तो यहाँ पे देख सकते हैं uttarakhandgovernment की जो उपलब्धियाँ हैं इस 23 वर्ष के <clears throat> तो यहाँ पे प्रो और कॉन्स दोनों हम डिस्कस करेंगे। उत्तराखंड राज्य निर्माण के बाद क्या-क्या उपलब्धियाँ उत्तराखंड ने हासिल की और क्या यहाँ पे कमियाँ हैं। सबसे पहले प्रधानमंत्री आवास योजना की बात करते हैं तो ग्रामीण के अंतर्गत कुल 69582 आवास स्वीकृत एवं कुल चालीस हज़ार चार सौ सड़सठ आवास पूर्ण। महात्मा गांधी नरेगा के अंतर्गत 3.59 लाख परिवारों के 4.71 लाख व्यक्तियों हेतु एक सौ बारह दशमलव थ्री आठ लाख मानव दिवस सृजित करते हुए कुल 413 करोड़ की धनराशि व्यय की गई है। तो मनरेगा के अंतर्गत चार सौ तेरह दशमलव वन थ्री करोड़ की धनराशि का व्यय हुआ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और पीएम आवास योजना में चालीस हज़ार चार सौ सड़सठ आवास बन चुके हैं, घर बन चुके हैं, जिसमें कुल छः लाख पचानवे हज़ार पाँच सौ उनसत्तर हज़ार पाँच सौ बयासी टोटल स्वीकृत आवास थे और जिसमें से चालीस हज़ार प्लस बन चुके हैं। मिशन अमृत सरोवर के अंतर्गत नौ सौ पचहत्तर के लक्ष्य के सापेक्ष बारह सौ उनासी अमृत सरोवर निर्मित किए गए। दीनदयाल अंत्योदय योजना एन आर एल एम के अंतर्गत पैंसठ हज़ार से अधिक एस एस जी गठित तथा चालीस हज़ार दो सौ बहत्तर सदस्य लखपति दीदी के रूप में तैयार किया गया। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत प्रथम एवं द्वितीय फेज में उन्नीस हज़ार पाँच सौ सैंतीस किलोमीटर सड़क निर्मित करते हुए अठारह सौ इकतालीस बसावटों को सड़क निर्माण से संयोजित किया गया। DDU जे के वाई के अंतर्गत स्वीकृत कार्य योजना के तहत कुल बीस हज़ार नौ सौ पाँच युवाओं को प्रशिक्षित कर पंद्रह हज़ार दो सौ सत्तर युवाओं को रोजगार से जोड़ा गया। रूरल बिजनेस इंक्यूबेटर के अंतर्गत राज्य में कुल पंद्रह सौ तीस इंक्यूबेटीज एडेड हैं, सहायत सहायतित हैं। तो यहाँ पे ये प्रमुख उपलब्धियाँ हैं गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड की। तो ये महत्वपूर्ण <clears throat> एग्ज़ाम की दृष्टि से डाटा है और आगामी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं कई बार क्वेश्चन। दूसरी अपडेट है यहाँ पे उत्तराखंड जो पुलिस महानिदेशक देहरादून की तरफ से यहाँ पे पत्र जारी किया गया। पुलिस उप महानिरीक्षक कार्मिक उत्तराखंड के पत्र संख्या D G seven twenty nine दो हज़ार उन्नीस तीस दस दो हज़ार तेईस, तीस अक्टूबर को ये जारी किया गया के द्वारा उत्तराखंड पुलिस आरक्षी भर्ती में अभ्यर्थियों की अधिकतम आयु सीमा में एक बार के लिए शिथिलीकरण प्रदान करते हुए अधिकतम आयु सीमा 28 वर्ष के लिए 28 वर्ष किए जाने के संबंध में सुस्पष्ट प्रस्ताव मंतव्य उपलब्ध कराए जाने की अपेक्षा की गई। अतः संदर्भित पत्र मय अनुसंलग्नकों सहित संलग्न कर इस आशय से प्रेषित हैं कि कृपया प्रकरण में प्रस्ताव अपना मंतव्य तत्काल लौटती डाक से उपलब्ध कराने का कष्ट करें ताकि तदनुसार सूचना प्रेषित की जा सके। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप टोटल <clears throat> एक बार आयु सीमा में जो पुलिस आरक्षी है भर्ती में अभ्यर्थियों को अधिकतम आयु सीमा में एक बार के लिए शिथिलीकरण प्रदान करते हुए अधिकतम आयु सीमा 28 वर्ष किए जाने के संबंध में यहाँ पे प्रस्ताव और सुस्पष्ट प्रस्ताव और मंतव्य उपलब्ध कराए जाने की अपेक्षा की गई है। नेक्स्ट अपडेट है कार्मिक एवं सतर्कता विभाग उत्तराखंड शासन द्वारा विज्ञापन के माध्यम से उत्तराखंड लोक आयोग लोक सेवा आयोग में अध्यक्ष एवं सदस्य के निम्नलिखित रिक्त पदों पर चयन हेतु भारत के नागरिकों से आवेदन आमंत्रित किए गए। तो यहाँ पर पोस्ट निकली है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की एक पद और दो सदस्य दो सदस्यों की रिक्तियाँ यहाँ पे हैं और आवेदन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि है चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस। आयोग के अध्यक्ष और सदस्य उत्कृष्ट क्षमता और उच्च प्रतिष्ठा वाले सक्षम, ईमानदार, निष्पक्ष व्यक्ति होंगे, जिन्हें साहित्य, विज्ञान, कला, समाज सेवा, प्रशासनिक और न्याय क्षेत्र विषयों के संबंध में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव हो, जो योग्यता के आधार पर चयन करने के अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने से खुद को एक बाहरी विचार से विचलित नहीं होने देंगे। आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य पद हेतु भारत सरकार या किसी राज्य की सरकार के अधीन श्रेणी एक, श्रेणी क के अधिकारी के रूप में कम से कम दस वर्षों तक पद धारण करने वाले अधिकारी भी आवेदन कर सकते हैं। लोक सेवा आयोग का सदस्य अपने पद धारित करने की तिथि से छः वर्ष की अवधि तक अथवा बासठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेने तक इनमें से भी पहले अपना पद धारण करेगा। कोई व्यक्ति जो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में पद धारण करता है, अपनी पदावधि की समाप्ति पर उस पद पर पुनर्नियुक्ति का पात्र नहीं होगा। आयोग में नियुक्ति के दिनांक को अध्यक्ष और सदस्य जो केंद्र और राज्य सरकार की सेवा में हो, केंद्र या राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित विश्वविद्यालय, महाविश्वविद्यालय, स्वायत्त शासी संस्था, निगम, निकाय, प्राधिकरण, अधिकरण, अभिकरण, स्वयंसेवी संस्था, इस प्रकार के अन्य संस्थाओं की सेवा में हो, उन्हें आयोग के अध्यक्ष और सदस्य के रूप में कार्यभार करने से पूर्व पूर्व से राज, राजकीय सेवा से त्यागपत्र स्वीकृत कराते हुए प्रस्तुत किया जाना अनिवार्य होगा। आयोग अध्यक्ष और सदस्य उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के रिक्त पदों पर आवेदन हेतु इच्छुक अभ्यर्थी विज्ञापन की तिथि बासठ वर्ष की आयु के अंतर्गत आते वही इसमें आवेदन करेंगे। तो यहाँ पे दो पो, तीन पोस्ट निकली हैं। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष जो अभी कार्यवाहक यहाँ पे उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का <clears throat> पद खाली चल रहा है और इसमें से दो सदस्यों के पद भी खाली चल रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट है उत्तराखंड आंदोलनकारियों के आरक्षण बिल का ड्राफ्ट आज विधानसभा प्रवर समिति राज्य आंदोलनकारियों को नौकरियों में क्षैतिज आरक्षण हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन टेन प्रतिशत का ड्राफ्ट बृहस्पतिवार विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी भूषण को सौंपेगी। इसके बाद ही सरकार आरक्षण बिल पास करने के लिए सत्र आहूत करेगी। प्रवर समिति के सभापति और संसदीय कार्य मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने बताया कि तीन नवंबर को प्रवर समिति की अंतिम बैठक में राज्य आंदोलनकारियों और उनके आश्रितों को सरकारी नौकरी में आरक्षण ड्राफ्ट पर निर्णय लिया और बृहस्पतिवार को प्रवर समिति विधानसभा अध्यक्ष को ड्राफ्ट सौंपेगी। उन्होंने कहा कि 10 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण ड्राफ्ट में राज्य आंदोलनकारियों के हित में है। तो ये आप देख सकते हैं महत्वपूर्ण <clears throat> ये रिजर्वेशन बिल है जिसमें, जिसके अंतर्गत उत्तराखंड आंदोलनकारियों को 10 प्रतिशत हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन देने, दिए जाने का प्रावधान किया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट है तरक्की मिली और संभावनाएँ खुली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड के 23 सालों में जो प्रगति हुई है और सड़कों का नेटवर्क, सुविधाओं का विकास, तीर्थाटन और पर्यटन के क्षेत्र में भी राज्य ने प्रगति की है। शिक्षा के क्षेत्र में परियोजनाओं से देश भर में रोशनी फैलती है और उपलब्धियाँ हम उपलब्धियाँ हम राज्य की प्रगति पर सफ़र यहाँ पे देख सकते हैं आप, तरक्की मिली और संभावनाएं खुली। सबसे पहले जो उत्तराखंड राज्य की उपलब्धियाँ यहाँ पे दी गई हैं, जिसमें पहला है महिला आरक्षण के लिए बना कानून। अदालत में शासनादेश पर रोक लग जाने के बाद राज्य की महिलाओं को सरकारी नौकरी में क्षैतिज आरक्षण की सुविधा पर संकट आ गया। सरकार ने अधिनियम बनाकर तीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण बहाल किया। बता दें कि 16 जुलाई 2001 को उत्तराखंड मूल की महिलाओं को सरकारी नौकरियों में 20 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण दिया गया। 20 जुलाई 2006 को आरक्षण का कोटा बढ़ाकर 30 प्रतिशत कर दिया गया। तो यहाँ पे 20 प्रतिशत सबसे पहले 16 जुलाई 2001 को उत्तराखंड मूल की महिलाओं को सरकारी नौकरियों में 16 जुलाई 2001 को उत्तराखंड मूल की महिलाओं को सरकारी नौकरियों में 20 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण दिया गया था और ये मात्र एक शासनादेश के आधार पर दिया गया था। और फिर 24 जुलाई 2006 को इस आरक्षण को बढ़ाकर 10 प्रतिशत बढ़ाकर 30 प्रतिशत कर दिया गया। तब से अभी तक उत्तराखंड में एक जियो के आधार पर 30 परसेंट वुमेन रिजर्वेशन का प्रावधान चल रहा था, जिसे हाई माननीय हाईकोर्ट द्वारा इसमें रोक लगा दी गई और इसके बाद uttarakhandgovernment द्वारा इसमें एक्ट बना के इस महिला आरक्षण बिल को कानून का रूप दिया गया। तो ये 10 जनवरी 2023 से ये आरक्षण उत्तराखंड में लागू हो चुका है। नए दूसरा है एनआईटी व केंद्रीय विश्वविद्यालय मिली उच्च शिक्षा तकनीकी व्यवसाय शिक्षा क्षेत्र में प्रतिष्ठित संस्थानों की स्थापना की दिशा में उत्तराखंड ने मजबूती से कदम उठाए। राज्य में एक विधि विश्वविद्यालय खोलने की तैयारी है। दो हज़ार नौ में गढ़वाल विश्वविद्यालय केंद्रीय विश्वविद्यालय बना। राज्य को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी श्रीनगर में जो खुला है, आईआईएम काशीपुर और central institute for plastic engineering and technology Doiwala में ये खुल चुका है। तो, तो ये उपलब्धि है। तीसरी है किच्छा में मिला एम्स सैटेलाइट सेंटर। स्वास्थ्य और चिकित्सा के क्षेत्र में राज्य को हरिद्वार, रुद्रपुर, पिथौरागढ़ तीन नए मेडिकल कॉलेज जल्द मिल जाएंगे। इन तीनों मेडिकल कॉलेजों पर काम युद्ध स्तर पर शुरू हो गया। उधम सिंह नगर के किच्छा में एम्स ऋषिकेश के सैटेलाइट सेंटर की स्थापना होने जा रही है। <clears throat> चौथा है नए निवेश से रोजगार के द्वार खुलेंगे। राज्य में औद्योगिक विकास और पहाड़ों के पलायन रोकने के लिए राज्य सरकार करीब 1.24 लाख करोड़ के निवेश प्रस्ताव पर करार चुकी है, जिसमें राज्य में नए उद्योग लगने, रोजगार के अवसर खोलने तथा साथ ही राज्य की आर्थिक विकास दर बढ़ेगी। सरकार ने पाँच साल में दोगुनी जीडीपी करने का लक्ष्य रखा है। केदारनाथ व हेमकुंड साहिब रोपवे का निर्माण होगा। केदारनाथ हेमकुंड साहिब की रोपवे परियोजना की डीपीआर तैयार हो चुकी है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 21 अक्टूबर 2022 को इन दोनों रोपवे का शिलान्यास किया जा चुका है। दोनों रोपवे पर छत्तीस सौ करोड़ रुपये खर्च होंगे। खरसाली से यमुनोत्री रोपवे का काम शीघ्र होगा और 40 स्थानों पर रोपवे निर्माण की योजना है। सुरकंडा मंदिर के लिए भी रोपवे शुरू हो चुका है। तो यहाँ पे केदारनाथ मंदिर, केदारनाथ धाम, श्री केदारनाथ धाम के लिए भी यहाँ पे जो रोपवे बनेगा, ट्रॉली बनेगी, इसमें ये इसके लिए शिलान्यास हो चुका है। नेक्स्ट है गैरसैंण मास्टर प्लान। गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने के बाद अब सरकार इसके लिए सुनियोजित विकास के लिए मास्टर प्लान तैयार करने की योजना पर काम कर रही है। दून से चली वंदे भारत रेल सेवाओं के मामले में उत्तराखंड पर रेल मंत्रालय की उदारता दिखी है। इस साल दिल्ली से देहरादून, देहरादून से दिल्ली के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस और दिल्ली से कोटद्वार के लिए रेल सेवा शुरू हुई है। तो यहाँ पे महत्वपूर्ण दो रेल सेवाएं वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू हुई दिल्ली, देहरादून से दिल्ली। चारधाम रोड चालू, पहाड़ पहुंचेगी रेल। चारधाम ऑल वेदर रोड आम लोगों के लिए खुल चुका है और ऋषिकेश से कर्णप्रयाग रेल पहुंचने का काम भी जोरों पर है। कई सुरंगों का निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। 889 किलोमीटर लंबी ऑल वेदर रोड पर 2016 में काम हो चुका है। पिचहत्तर फीसदी कार्य पूरा हो चुका है। 2025 तक कर्णप्रयाग तक रेल पहुंचने की उम्मीद की जा रही है। बॉर्डर के गांव में पर्यटन से बढ़ेगी रौनक, नए मुकाम पर चारधाम यात्रा। मानसखंड की ओर बढ़े कदम। केदारनाथ और बद्रीनाथ धाम की तर्ज पर कुमाऊं मंडल के ऐतिहासिक मंदिरों को पर्यटक सुविधाओं के लिए विकसित किया जाएगा। इस योजना में 48 मंदिर शामिल हैं। मानस खंड मंदिर माला मिशन जिसका नाम दिया गया है और मिशन इस मंदिर माला की श्रृंखला में शामिल आदि कैलाश, पार्वती कुंड, जागेश्वर मंदिर की यात्रा 12 अक्टूबर को श्री नरेंद्र मोदी जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं, इनके द्वारा की गई। तो ये महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ उत्तराखंड सरकार की यहाँ पे हमने डिस्कस की, जो आगामी एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण ये पॉइंट है Current Affairs की दृष्टि से। और जो बात करते हैं कसक आखिर कहाँ और क्यों रह गई कसर, स्थायी राजधानी तक नहीं बनी अभी, पलायन से सैकड़ों गांव खाली हो चुके हैं। उत्तराखंड राज्य में 32 लाख से अधिक लोग पलायन कर चुके हैं और करीब 1700 से अधिक पोस्ट विलेज बन चुके हैं, ghost sorry friend ghost village बन चुके हैं। 1000 से अधिक गांव ऐसे हैं जिनकी आबादी 100 से कम हो गई है और 2010 से 2018 के बीच चार सौ चौहत्तर गाँव में आबादी 50 फीसदी से कम आंकी गई। रोजगार, उच्च और व्यावसायिक शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क और पानी के साथ प्राकृतिक आपदाओं और मानव वन्य जीव संघर्ष की भी पलायन के मुख्य कारण है। तो यहाँ पे पलायन की मुख्य प्रॉब्लम जो उत्तराखंड में है ये सामने दिखी है और स्थायी राजधानी का भी संकट उत्तराखंड में है। तेईस साल पहले झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड तीन राज्य बने। छत्तीसगढ़ ने रायपुर और झारखंड ने रांची को अपनी स्थायी राजधानी बनाई, लेकिन उत्तराखंड अभी तक अपनी स्थायी राजधानी तय नहीं कर पाए। राज्य आंदोलनकारियों की जुबानी कहें तो देहरादून स्वयंभू राजधानी है। स्थायी राजधानी को लेकर सत्ता पर काबिज रही कांग्रेस बीजेपी सरकार राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं दिखा पाई। पहाड़ की राजधानी पहाड़ में बनने की आवाज़ को शांत करने के लिए गैरसैंण को ग्रीष्म राजधानी, ग्रीष्मकालीन राजधानी बना दिया गया, लेकिन ग्रीष्मकालीन राजधानी भी विधानसभा सत्र आहूत करने तक सीमित रही है। स्थायी राजधानी का दर्जा देने की हिचकिचाहट के कारण देहरादून का विस्तार असमंजस की स्थिति में रहा है और तेईस साल बाद जाकर राजधानी के समीप रायपुर क्षेत्र में सचिवालय और विधानसभा भवन बनाने की दिशा में सरकार क्रम सरकार कदम उठा रही है। तो यहाँ पे जो अभी तक सचिवालय और विधानसभा भवन अभी स्थायी तौर से इसके लिए यहाँ पे भूमि चयनित की गई है। रायपुर और रायपुर क्षेत्र में इसके लिए भूमि चयनित की गई है। गांव के विकास में अभी थोड़ी कसर बाकी है। राज्य बनने के पीछे एक अवधारणा यह भी थी कि पहाड़ का विकास होगा और दूरस्थ गांव में पलायन रुकेगा। तेईस साल में निश्चित रूप से उत्तराखंड का विकास हुआ, लेकिन विकास की उम्मीद जो थी उसे थोड़ी कसर बाकी है। तो यहाँ पर देख सकते लोग पलायन नहीं करेंगे, अवस्थापना विकास होगा तो लोग पलायन नहीं करेंगे, सुविधाएं होंगी। तो पहाड़ों से पलायन भी वर्तमान में एक बड़ी चुनौती बन गया है। आठ लाख बेरोजगार, तेईस वर्षों में तमाम प्रयासों के बावजूद भी राज्य में बेरोजगारी की समस्या का कारगर समाधान नहीं हो सकता। राज्य के सेवायोजन कार्यालय में आठ लाख से अधिक लोग बेरोजगार पंजीकृत हैं। इनके अलावा इसमें बड़ी संख्या में गैर पंजीकृत बेरोजगारों की संख्या है और जो राज्य की बेरोजगारी है 4.2 प्रतिशत इसमें युवा बेरोजगारी, बेरोजगार हैं। तो ये आर्थिक विषमता और पहाड़ अभी, आर्थिक विषमता पहाड़ अब भी पीछे हैं। उत्तराखंड राज्य की ज़रूरत इसलिए भी थी कि उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में पहाड़ पिछड़ रहे थे, विकास की किरण पहाड़ी क्षेत्रों तक नहीं पहुंच पा रही थी। राज्य बनने के बाद पर्वतीय क्षेत्र के विकास की उम्मीद जगी, लेकिन आर्थिक विकास के आंकड़े पहाड़ और मैदान के बीच की खाई को स्पष्ट तौर पर प्रदर्शित करते हैं। प्रति व्यक्ति आय और आर्थिक विकास दर के आंकड़ों पर गौर करें तो रुद्रप्रयाग जिले की प्रति व्यक्ति आय में राज्य सबसे कम है और जबकि मैदानी जिले हरिद्वार की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक। तो ये देख सकते हैं आप, ये महत्वपूर्ण जो फैक्ट है आगामी एग्ज़ाम UKPCS Mains का जो एग्ज़ाम होगा तो उसके दृष्टि से निबंध जो ऐसे राइटिंग है उसमें ये पॉइंट आप लिख सकते हैं। उत्तराखंड राज्य में जो ये है पलायन की समस्या और बेरोज़गारी, आर्थिक विषमता, <clears throat> इकोनॉमिक डिस्पैरिटी अभी भी यहाँ पे है, तो इन पॉइंट्स को आप अपने हम निबंध में लिख सकते हैं। राज्य स्थापना दिवस की मुख्यमंत्री ने दी सभी को बधाई और 2024 तक राज्य को टीबी मुक्त और 2025 तक ड्रग फ्री बनाने के लिए राज्य सरकार कृत संकल्प है। उन्होंने राज्यवासियों को स्थापना दिवस की शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि डबल इंजन के गुण में युग में अगले पाँच साल में उत्तराखंड की आर्थिक विकास दर जीडीपी दोगुने करने का हम हम सफल होंगे। पहाड़ में निवेश के लिए विशेष प्रयास किए गए और 9 से 10 दिसंबर को देहरादून में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन हो रहा है। तो यहाँ पे उत्तराखंड में निवेश के अवसर बढ़ रहे हैं। उत्तराखंड दशक, उत्तराखंड का दशक बनाने के लिए चाहिए सबका सहयोग। समान नागरिक संहिता की ओर प्रभावी कदम। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में समान नागरिक संहिता लागू करने की दिशा में हमें, हमने प्रभावी कदम उठाए हैं। समान नागरिक संहिता सबका साथ सबका विकास विश्वास के मूलमंत्र की दिशा में बढ़ाया गया कदम है। दोगुनी हुई केंद्रीय सहायता। मुख्यमंत्री ने कहा डबल इंजन के युग में उत्तराखंड को मिलने वाली केंद्रीय सहायता दोगुनी हो गई है। 2012 से 17 के बीच वार्षिक अनुदान छप्पन हज़ार पंद्रह करोड़ से छप्पन पाँच हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ की तुलना में दो हज़ार सत्रह बाईस के डबल इंजन के युग में बढ़ाकर ग्यारह हज़ार ग्यारह हज़ार एक सौ उनसठ करोड़ रुपये हो चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं युवा के साथ होगा न्याय। तो ये राज्य स्थापना दिवस पर भ्रष्टाचार रोकने के लिए कठोर कदम उठाए गए। यहाँ पे 905 सेवा का अधिकार ट्रांसफ़र एक्ट पारदर्शी व्यवस्था बनाकर राज्य में भ्रष्टाचार के समूल नारा का प्रयास किया गया। A one zero six four web app launch किया गया और कई महत्वपूर्ण कदम इसमें उठाए गए। भ्रष्टाचार की शिकायतों को दर्ज करने के लिए जनता के लिए वन ज़ीरो सिक्स फोर ये ये टोल फ्री नंबर जारी किया गया। उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था का आकार तीन लाख करोड़ के पार। उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था का आकार राज्य गठन के तेईस वर्षों में तीन लाख करोड़ रुपए के पार पहुंचा। उत्तराखंड की प्रति व्यक्ति आय दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये से अधिक है। उत्तराखंड बनने के बाद यहाँ महज कुछ ही उद्योग हैं। राज्य का सालाना बजट भी दो पाँच हज़ार करोड़ के करीब था, लेकिन तेईस वर्षों में आर्थिक मोर्चों पर काफ़ी तरक्की हुई। विकास के मामले में पहाड़ और मैदान के बीच खाई भले ही समाप्त ना हो पाई हो, पर राज्य की अर्थव्यवस्था ने काफ़ी विस्तार लिया है। और नियोजन विभाग की रिपोर्ट के अनुसार 2022-23 में राज्य की अर्थव्यवस्था यानी जीएसडीपी का आकार बढ़कर 3.03 लाख करोड़ रुपए हो गया है, जो पिछले साल 2.65 लाख करोड़ था। यही नहीं, राज्य की प्रति व्यक्ति आय में भी लगातार इजाफा हो रहा है। पिछले वित्त वर्ष में उत्तराखंड की प्रति व्यक्ति आय 2.32 लाख रुपए अधिक हो गई है, राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय से अधिक है जो। और गरीबी को कम करने के प्रयासों में भी सफलता मिली। नीति आयोग की ओर से जारी बहुआयामी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के अनुसार उत्तराखंड में बहुआयामी वर्ष 2016 में सत्रह दशमलव सिक्स पॉइंट प्रतिशत थी, जो 2021 में घटकर नाइन पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत हुई। तो महत्वपूर्ण आंकड़े एग्जाम की दृष्टि से ये है। नेक्स्ट है जॉली ग्रांट को बनाएगी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट सरकार। मुख्य सचिव डॉक्टर एस एस संधू ने कहा कि प्रदेश में औद्योगिक निवेश बढ़ाने के लिए राजधानी देहरादून में अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट होना जरूरी है। यदि भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण इसमें दिलचस्पी नहीं दिखाता तो प्रदेश सरकार के स्तर से जॉली ग्रांट को अंतर्राष्ट्रीय अड्डा बनाया जाएगा। बुधवार को सचिवालय में मुख्य सचिव ने प्रदेश में एयर कनेक्टिविटी को बढ़ा देने के लिए हेलीपैड और हेलीपोर्ट्स के निर्माण की समीक्षा की। काशीपुर में पंद्रह मेगावाट मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र बनेगा। काशीपुर में काशी विश्वनाथ स्टील कंपनी द्वारा पंद्रह मेगावाट का सौर सोलर एनर्जी प्लांट स्थापित किया जाएगा। बुधवार को शासन स्तर पर गठित राज्य स्तरीय अधिकार प्राप्त समिति ने इसका अनुमोदन पास कर दिया है। और सौर न्यू सोलर पॉलिसी के तहत उरेडा के पास 20 मेगावाट क्षमता के सात प्रोजेक्ट के प्रस्ताव आए थे। इनमें 5.26 मेगावाट के पांच प्रस्तावों को पहले ही राज्य स्तरीय अनुवीक्षण समिति की ओर से आवंटित किया जा चुका। बुधवार को 15 मेगावाट के प्रस्ताव पर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित राज्य स्तरीय अधिकार प्राप्त समिति ने अनुमोदन किया। इस योजना से राज्य में सौर ऊर्जा के क्षेत्र में करीब पचहत्तर करोड़ का निवेश होगा। कार्बन उत्सर्जन में कमी को बढ़ावा मिलेगा। इस मौके पर सचिव ऊर्जा और मीनाक्षी सुंदरम, अपर सचिव रंजना राजगुरु और अन्य विभागों में प्रतिनिधि मौजूद रहे। 2024 टीबी मुक्त और 2025 ड्रग फ्री होगा उत्तराखंड। राज्य स्थापना दिवस पर मुख्यमंत्री ने दी राज्य।
सभी राज्यवासियों को बधाइयाँ। मोनाल ही होगा अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर। उत्तराखंड में अगले वर्ष अक्टूबर में होने जा रही अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों के लिए तैयारियाँ जोरों पर हैं। हालाँकि आठ साल पहले 2016 में ही पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने देहरादून के राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों के शुभंकर का शुभंकर का लोकार्पण किया। अगले वर्ष होने वाले राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर उत्तराखंड का राज्य पक्षी मोनाल ही करेगा। प्रदेश में कई वर्षों से अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों को लेकर तैयारियाँ की जा रही हैं। पहले वर्ष 2018 में प्रदेश में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन होना था। अब गोवा में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के बाद अपने अगले साल उत्तराखंड में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन होना तय है। इसकी तैयारियों को लेकर खेल मंत्री रेखा आर्य, खेल निदेशक जितेंद्र कुमार सोनकर, उपनिदेशक नीरज गुप्ता भी गोवा नेशनल गेम्स का जायजा लेने पहुँच गए हैं। 300 से अधिक शिक्षकों को बड़ी राहत, पूर्व तैनाती पर बने रहेंगे। माध्यमिक शिक्षा विभाग में प्रवक्ता संवर्ग और सहायक अध्यापक संवर्ग के 300 से अधिक शिक्षकों को बड़ी राहत मिली है, जिन्हें दिए गए विकल्प के अनुरूप सुगम में तैनाती नहीं मिली है। मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली कमेटी ने ऐसे शिक्षकों को उनकी पुरानी तैनाती पर बने रहने की छूट दे दी है। विभाग से आगामी स्थानांतरण सत्र के लिए इस तरह का औचित्यपूर्ण प्रस्ताव भी मांगा है। समिति की इस सिफारिश से प्रवक्ता संवर्ग के 112, एलटी संवर्ग के 189 शिक्षकों को राहत मिलेगी। दुर्गम में इन सभी शिक्षकों ने सुगम के लिए जो विकल्प दिए थे, बाद में उन्हें दुर्गम में ही उनकी पूर्व तैनाती पर बनाए रखने का अनुरोध किया गया। सरकार नेक्स्ट अपडेट है। विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में आने वाली द्रौपदी मुर्मू सातवीं राष्ट्रपति होंगी। जीबी पंत कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के तिरसठ साल के सफर में वैज्ञानिक, राजनीतिक और नौकरशाह भी बने अतिथि। जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का पैंतीसवां दीक्षांत समारोह संपन्न हुआ। विश्वविद्यालय की स्थापना के बाद विश्वविद्यालय का पहला दीक्षांत समारोह 16 नवंबर उन्नीस को हुआ था, जिसमें तत्कालीन कुल सचिव डॉक्टर के के वी स्टीवेंसन के बुलावे पर मुख्य अतिथि के तौर पर तत्कालीन राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने पंतनगर पहुंचकर बत्तीस छात्रों को उपाधियाँ प्रदान की थी। इकतीस मार्च उन्नीस सौ पैंसठ को दूसरे दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति जाकिर हुसैन, 19 मार्च उन्नीस सौ बहत्तर को नौवें दीक्षांत समारोह में वी वी गिरी, चार अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को बारहवें दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, सत्रह नवंबर 2023 को इक्कीसवें दीक्षांत समारोह में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, सत्रह नवंबर 2015 को 2003 को डॉक्टर एपीजे सत्रह नवंबर 2003 को इक्कीसवें दीक्षांत समारोह में तत्कालीन राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम, सत्रह नवंबर 2015 को उनतीसवें दीक्षांत समारोह में प्रणब मुखर्जी और सात नवंबर 2023 को पैंतीसवें दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू बतौर मुख्य अतिथि के रूप में इनके द्वारा शिरकत की गई। तो सभी राष्ट्रपति यहाँ पे ये सातवीं राष्ट्रपति होगी जो जीबी पंत विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में सम्मिलित हुई। जीबी पंत कृषि एवं औद्योगिक विश्वविद्यालय साठ विभूतियों को दे चुका है मानद उपाधि। कुमाऊं के पर्वतीय जिलों में जन शून्य हो चुके हैं गाँव। अल्मोड़ा में पचानवे गाँव, बागेश्वर में तिहत्तर और पिथौरागढ़ में बावन, चंपावत में सत्ताईस, नैनीताल में बाईस और कुल दो सौ उनसत्तर। पर्वतीय जिलों से पलायन सबसे बड़ी समस्या है, इसका समाधान और रिवर्स पलायन इससे भी बड़ी चुनौती है। कुमाऊं के पर्वतीय जिलों पर पलायन की ऐसी मार पड़ी है कि पाँच जिलों में दो सौ उनसत्तर गाँव जनशून्य हो गए हैं। उत्तराखंड ग्राम्य विकास एवं पलायन निवारण आयोग की रिपोर्ट 2023 के अनुसार 2008 से 2018 तक प्रदेश में छः हज़ार छः सौ छः हज़ार तीन सौ अड़तीस ग्राम पंचायतों में से कुल अड़तीस तीन लाख तिरासी हज़ार सात सौ छब्बीस लोगों ने अस्थायी तौर पर पलायन किया था, जबकि तीन हज़ार नौ सौ छियालीस ग्राम पंचायतों ने एक लाख अट्ठारह हज़ार नौ सौ इक्यासी लोगों ने अस्थायी रूप से पलायन किया। ई ऑफिस शुरू करने वाला देश का पहला कृषि विद्या कृषि विश्वविद्यालय बना पंतनगर। द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू ने लॉन्च की ई ऑफिस की वेबसाइट। दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति मुर्मू ने ई ऑफिस की नई वेबसाइट लॉन्च की। इस प्रणाली को विकसित करने में विश्वविद्यालय की शोध निदेशालय का बहुत योगदान रहा है। समारोह में तिरपन मिनट रुकी मुर्मू। दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर पंतनगर एयरपोर्ट पहुँची। इसके बाद बारह पच्चीस से दीक्षांत पंडाल पहुँची। एक बजकर अट्ठारह बजे वह एक बज के अट्ठारह मिनट पर वो पंडाल से तराई बाबर चलेगी। दरमियान इस दरमियान उन्हें तिरपन मिनट पंडाल में रही और चौदह अभ्यर्थियों को चौदह विद्यार्थियों को स्वर्ण पदक प्रदान किए। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आप ई ऑफिस शुरू करने वाला देश का पहला कृषि विद्या कृषि विश्वविद्यालय बना है पंतनगर। ये क्वेश्चन भी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। करंट अफेयर के आगामी एग्जाम जो आपका ई ओ आर ओ और टी आर आई का एग्जाम होने वाला है। सत राष्ट्रपति मुर्मू ने किए बद्री विशाल के दर्शन। तीन दिवसीय दौरे के दूसरे दिन बुधवार को बद्रीनाथ धाम पहुँची राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। महुआ की लोग ये थी फ्रेंड्स उत्तराखंड Uttarakhand Current Affairs की महत्वपूर्ण टॉपिक। अब नेशनल Current Affairs की न्यूज़ डिस्कस करते हैं। महुआ की लोकसभा सदस्यता रद्द करने की सिफारिश। लोकसभा की आचार समिति ने रिश्वत से लेकर सवाल पूछने और लॉगिन खाते को अनधिकृत व्यक्तियों से साझा करने को देश की सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा मानते हुए तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा की लोकसभा की सदस्यता रद्द करने की सिफारिश की है। समिति ने इसे राष्ट्रीय सुरक्षा से खिलवाड़ बताते हुए केंद्र सरकार से समयबद्ध जांच कराने की अनुशंसा की है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप जो भ्रष्टाचार रोधी पैनल ने सीबीआई जांच के इसमें आदेश दिए हैं। तो ये अपडेट उत्तराखंड और नेशनल Current Affairs की थी। और देश, कुछ यहाँ पे फैक्ट हैं, देश का सबसे कठोर नकल विरोधी कानून उत्तराखंड में बना। लखपति दीदी योजना के तहत 1.25 लाख महिलाओं को लखपति बनाने का लक्ष्य रखा गया। पलायन रोकने और रिवर्स पलायन को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री सीमांत क्षेत्र विकास योजना शुरू की गई। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना, मुख्यमंत्री आंचल अमृत योजना की शुरुआत, मिशन दालचीनी, mission Timru, aroma park, aroma valley, राज्य में शहीद सैनिकों के परिवारों के एक सदस्य को रोजगार और विशेष सेवा मेडल की राशि में बढ़ोतरी, राज्य की महिलाओं को सरकारी नौकरी में तीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण और दीनदयाल उपाध्याय सहकारिता किसान कल्याण योजना के अंतर्गत किसानों को तीन लाख, स्वयं सहायता समूह को पाँच लाख रुपए की धनराशि का ब्याज रहित धनराशि, ब्याज रहित ऋण दिया दिया जाने का की योजना चलाई गई। स्टेट मिलेट मिशन में स्थानीय कृषकों से झंगोरा, मंडुआ, सोयाबीन और चौलाई का उचित मूल्य पर क्रय किया जाएगा। हॉर्टिकल्चर को बढ़ावा देने के लिए पचास हज़ार पॉली हाउस का बजट प्रावधान किया जाएगा। राज्य के युवाओं के लिए विदेश रोजगार प्रकोष्ठ का गठन, समान नागरिक संहिता के लिए प्रभावी पहल, अटल आयुष्मान योजना में पाँच लाख रुपए का निःशुल्क इलाज, राज्य में निर्धन परिवारों को वर्ष में तीन सिलेंडर की रिफिल की सुविधा होगी। तो फ्रेंड्स, ये बुलेट पॉइंट थे जो हमने डिस्कस किया आज उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस पे उत्तराखंड सरकार, गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड की उपलब्धियां और प्रो और कॉन्स ऑफ द उत्तराखंड राज्य बनने तेईस साल हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी video. Thanks for watching video. Video अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में आप वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को उत्तराखंड के इंटीरियर क्षेत्र में रह रहे सभी एस्पिरेंट को पहुँचाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। नमस्कार, जल्द मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। नमस्कार।